जो लोग एनीमाल को ज़्यादा प्यार करते हैं ना बो लोग मेरी तकलिफ को समझ सकते हैं हमारा बेटा को ज़्यादा लगा आप यह जाने बर से वो हमेशा रूता था हमको डग चाहिए, क्याड चाहिए, राबिट चाहिए जाए जेट मेंज शचान राइट काए क ele नया खिंड काएसे कोई फ्रेड की लिए कोई फ्रेड की लिए सब्सक्रेदि अरुए तो घर पर में दूब जहात है नूजो एक दो बच्चे जो थे हैं घर में होती है और तीन घंटा मैं टूमा-टोध नेखनां आपके tartaran एक जम या जा इंदुर्न sicklie होता कर दो के-डंदिये था लai कि अपके द्भीन्दम जमनें जर्व है Bossed又 में टूमा आटारा कर से लोज़ाना तो मोची तो में मार्केट जाके एक छोटा सा राबिट वाइट कलर का लेके आए हमारा बैटा का मन फूल लग गया उसके सब खिलने लगा वो एक दो मिने में फूल बड़ा हो गया अच्छे से सब कुछ खाता था वो उसका रेड रेड आँखे दिख रहा था बहुत अच्छा लग रहा था बहुत क्यूट दिख रहा था जब फ़र्ष्ट करोणा आया हम में और मेरे बैटा उसको लेगे हम गाउं को जाने लगे उस दिन क्या हो जिस दिन हम जाने वाले थे अक्छिल हमारा जगड़ा हो गया था हाजबन के साथ तो हम गाउं जा रहे थे वो उनको थोड़ा यह व मतलब बाल जटता है उसका और वो कितना वे उसको सिखा वो अनिमाल है कभी कवार इधर उधर मतलब अटलेड बगड़ा कर लाता था तो हजबन को इधना पसन नहीं था वो कहते था तुम तुमारे साथे रोको मुझे पसनने मेरे पास नहीं आने देना उस दिन क्या हुआ वो जब जाने की टाइम हुआ हम उसके नम रामल रखे थे हमरे राविट का वो जð видим का और दोहा से पेर को एसे मतलब पकड़के रखा मीरे हाजबन बोले क्या हुआ हो जञआ हyez मतलब बोच आ हरा था कि हम बोच चाहला नहीं चाहता था हमको रहना चाहते हैं हम जब घर पाद हम को पर आपकी तो बहुत रभावता को फस्ट करोना था हम घर पाद सारे हरे लोको कर आपी अध्याइनल को दिखाने लागे लेकिन सब लोग मतलब मना कर रहे थे हम नहीं देख रहे हमको इतना आडिया नहीं है राविट के बारे में हम नहीं देख रहे किदर बजाओ बंद है मैं ठेक से उसको मतलब ट्रीटमेंट नहीं कर पा रहे थी मैं बहुत रोती थी इसको इतना बचाने की मैं कोशिस कर रहे थी उसको दिन बदिन उसको तक फुल खराब होने लगा वो खाना चोड़ दिया वो फुल पतला हो गया उसको देख के कोई मालूम नहीं पड़ेगा मतलब जिंदा है या मर गया उसको सासे चलेगा तो थोड़ा इधर इस ऐसे होगा लेकिन वह भी कभी मुझे लगता है कि मर गयी मैं बहुत रहती थी कोई की बोलता था यसे कोरो यसे कोरो सारल को जो बोड़े मैं बहुँ करते थी कुछ को करके मेरा नामोलसी ठीक हो जाए लेकिन बोटीक हो रहाथा था कुछ भी चीज़ा नाम ले रहे थे उसकी बाद मेरे बच्चा आशे रोता था उसके कब ठीक होगा कब ठीक होगा आशे रो रहा था मेरे हाजबन करके बोल जा बाबा ऐसे हो गया रामुल का वो मर जागा मेरे हाजबन बोले ठीक है एक बार वीडियो करो अने के बाद उनको थोड़ा अच्छा नहीं लगा कि बुजाना ही टाइम है वो इसे पेर पकड़ रहा था वो बाते उनको याद आई फिर बोले बो नहीं बोले छोड़ू वो जिन्दा नहीं बजेगा खाना रहे और यहाथ नहीं लगा एकशे कितना दिन मतलब बोले जिन्दा रहेगा तो पंद्रा दिन से 20 दिन हो गया था नहीं नहीं छोड़ सकती मेरे बहुर साइथ ने दूर आया है मेरे साथ उधर रखती अगर साइथ साथ वो कुछ नहीं होता उसको में लेके आई मेरे वज़े से उसको ऐसे हो गया इसे सोचके में कर रही थी बहुत रो रही थी भूर को भी मननत मांग रही थी ऐसे ऐसे करके मतलब मेरे दुआ रंग अगल तो मेडिसिन फेला हो नियुका रहा हूं इससे बना कर उसको मेल्ट करके इसको मुंमें से खुला करके उसके आंदर थूषती थी, की वो आखर मतलोग खा नहीं पाता है,.." सब्सक्राइब सब्सक्राइब मेरे बच्चा खाना नहीं खा रहा था उसको देखके मेरे रामलु रामले से कर रहा था रो रहा था रात को एक बजे दो बजे वारा राजे कभी मेरे नेद खुलती थी मैं उसके पास आती थी ग्यास में जाके नमक को कपड़े में ऐसे गरम कर तो सेकती थी उसको गलक आगे मतरी इतना बड़ा सा हो गया था बबल चुसा बन गया था सब लोग बोल रहे थे जिंदा नहीं बचे लेकिन मैं कोशिष कर रहे थी झिपके नहीं बढ़ रहे थी जब तो उसको जाने में तो ऐसे छोड़ने सकती थी बहुत रूती थी, बहुत दुआय मैंखिरी भगान को बठीक हो गया, उसके बाद हम उसको इधर चितर में लेके आगे, आने के बाद मेरे हाजबने थोड़ा उसको ज्यादा प्यार करने लगे, कि वो मोत की मुझे आगे था, वो सारे बाते उसकी आदा आई, उसको जुला पर लेके दो घंटा तक एसे जुला पर उसके बेठा के जुला है, वो गोसे नहीं उतर रहा था, ऐसे कुछ ती नहीं हुआ, वो बहुत मतलोग, क्या बोलू, इंसन जैसा था था, वो, मक्सिम्टा में आके एसी में सो था था, हमारे बडरूम में, कभी-कभी जान वह रहा था, मेरे हाजमन गुशा होते थे, तो मैं ऐसे खुला छोड़ देती बाहर, मतलोग, दुसरे रूम में, हाल, दुसरे बेडरूम, किचेन, सर रहर जगह में हो जाता था, हमारे बेडरूम जो है, बंद कर लेते थे, दोर, रात भर दोर के बाहर से बैठता था, मेरे हाजमन दूद लेने के लिए जा रहे थे, बाहर बाहर बेठे थे, पॉनर थोड़ा आच्छी नहीं है, पांच मिनट के दूरी पर, मतलब जो जिदर मिलता था जोद, पांच मिनट के दूरी पर था, वह हम जब बाहर लोन था, हम बाहर बेड़ते थे, हमारे रामुल हमारे पास आजा आजा था, मतलब खिलन लेगे लें, हम चाड़ देते थ मतलब उसको मोर थोड़ा आच्छा रहा रहा बाहर धा, घर में रहेगा उसको अच्छा भी तो नहीं लग रहा है, हम जब बाहर बेढ़ते थे, वह मेरे पास आजा था था, हम उसको देखते थे, हम बोले, वह नुर की मिसिस के बोले, भावी थोड़ा, आप इधर है कि, हम वेले हां, उनके दो बच्चे हैं, उनके साथ को बैठेते हैं, ठीक हम दो मिनटी में आ जाते हैं, आप थोड़ा देखिए, हमारे रामल इधर बाहर बैठे, क्यों लेके जाएंगे उसको लग करेंगे बाद में आके फिर तो खोलना है, ठीक है, कोई बात नहीं, इधर छोड कर दिया था, वो लोग बच्चे बहुत ज्यादा सराथ करते हैं, एक तो पोन और भी अच्छी ने, वह मतलब बहुत जिलेश, या तो उसको पकड़ दिया, वह समलने पाएं, उसको नीजए पटक दिया, या तो ज्यादा प्रेस कर लिया, या तो पैर में उसको मार दिया, प्रवार को मालूम है लेकिन हम जाप आके देखे बूर अक्टिव नहीं हो रहा था एक जगह में मतलब उसको कोई मार के जिसे आपके बच्चे उसको पकड़ थी किया ने नहीं कुछ नहीं किया लेकिन वो खाना नहीं खाया उसको में जो भी दिया वो खाना नहीं खाया रात को मेरे हजबने आई ड्यूट से में बोली वो रामूल खाना नहीं खा रहा है साथ उसको कुछ हो गया वो कुछ कर दिये मार दिये क्या पता ने हस्पिरल लेके चलेंगे हजबन रात को किधर जाएंगे मुझे तो हस्पिरल जानवर का हस्पिरल किदर मालूम भी नही इसको बाहर रूम में छोड़ दो वहाल में दूसरा रूम में वह इधर आए गा जाएगा फैना नो कर दो शुबह होगा तो फिर देखते हैं नहीं सुबह का इंतजार करें थे इसको पाप उचले के उसको उपर उसको बिठा दिया पांच जब पांच बाज गया मेरे हाज्मन अंक बाहर उठने लगे वह एक्सराज करने कले जाके वह फस्ट रामल को देखे तो चिल्ला ने लगे हाज्मन चिल्ला चिल्ला ने रस्मी जल्दी आ जो मैं डर गए मैं थोड़ी भुला कड़ू मुझे लगा साइध में डोर रात को नहीं बंद की थी च्योर आगे थे च्रिकर के लगे क्या पता नहीं मेरे फिर में यह है कुछ कर दिया मैंने गल्ती इतिया जोर से मैरे हज्मन चिला रहे इसके बाद मैं दुट कि गई क्या हो वाज ऑफ बले रामल उमर गया मैं जोड़ से रोना में बोजो दूख चला गया था सिल लोने लगी मेरा बच्चा उटिटके गया खिया हुआ मुं में कुछ नहीं बोल्य उसके पास बैटके रो रहे थी मेरा बहुत ज्युक चलाने लगा मैं रख सीचेध के अधा घंटे और कैसे करना बहुत ज्यादा था अब उन्हें अच्छ न्याइथी हज़्वें डर्केसाद मेरे रामल को कर ना मालूम नहीं है वह उसको करना हो गया हो तो नहीं हमको निकाल दगा घर से मतलब तुमारी घरवलको करना वूत ना मतलब बुरी है वो डर की क्या कि वो हमको कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे हम माबटे बहुत ज़्यादा रो रहे थे वो लेकि मेरे रामुल को घर की साइड में गातों बांडरी चार तरफ था वो बांडरी उस तरफ फेग दिये उसको दफ्णाने के लिए मतलब मुखा नहीं मिला टाइम नही डर गए थे वन वड़ जगड़ा करें खरगए और उपर माबटे इतना रो रहे थे हो उसके बाद हम तीनों रो रहे क्या हम पिर बगनने लगा लाई हम तीनों को बुखार और चाड़ घर गया हम को लगा साइड रामुल को भी अ करो नहीं हो गया था उसके बदेश हमको भी हो गया है ऐसे सोच रहे थे हम को तब बहुत जादा हम एक्चिल हम रो रहे हैं हमर तब खरब हो गया था इसके बाद बहुत दिन हमको लगा ठीक हो ने कलिए मेरा बचा खाना पिना छोड़ दिया नीद में भी वह राम लामुल करा था नीद में चलने लगा वो डिप्रेशन में जाने लगा बहुत रो रहा था इसे लग रहा था मानो जीकर में को की इन्शान के माता हो जाता है जैसे फील होता है न回去 パना पिना नहीं हो रहा ता गरमें घुष्णे स्इट द्खेशनी से पायर करते हों पीजोंगा लोग तो मर जाते हैं लोगों इतना दुख नहीं करते हैं बहुत छोटा सा आने वाले किसी को दिलब इतना दन नहीं लगेगा मेरा बच्चा को मतलब बहुत मुश्किल हो रहा था उसको कंट्रोल करने लिए वह पता नहीं कैसे कैसे हो गया था हुआ है हम भी उसको भूल नहीं पा रहे थे उपर से उसको मतलब जूटे मुटे समझा रहे थे कि कुछ नहीं चोड़ो लुब बोड़ा तो जाके देख रहा था वह फिर से जिन्दा हो जागा भोगान को मतलब दिन राजा के शिक बड़ा था भोगान मेरे रामल को ठीक कर कि दो जिन्दा को दोस्को बत्चा है वोसको मालूने तो एक बार मोट जाते बाद दूबार को भी नहीं आते हैं रूपी रोह था एक दो मीना ऐसे मिज़ता बहुत बप्सक्राइब हो था हम वो मतलब उसको कंट्रो करने के लिए उसके बाद हमने रहा दो और लाने के लिए भूमत लो दूसरा लेके आ जाएते हैं उसके साथ कोई नहीं खेलने के लिए उसके टाइम परेस करने के लिए बहुत सारे बाते उसको बोलता था रामुल को यह देखो अच्छा काट नहीं यह देखो आच्छा जोग जाल रहा है मोबैल में उसको दिखा अड़ा रहा था सबकूproduk जो साथ बात कर रहा था इसे लग रहा था बो भी इंसान ये इस से वो उसके साथ बात करता था कब भी ऐसा नहीं हुआ । कि अज़ने काट लेता हुए तो हमको इसे रहा होता है लगने हाजबन कैसे करता था मुझे भी नहीं हुआ आपको लेकि यह दूसरा लेके हाँगे मिरे हजऴ نے राजी नहीं हो रहते मतलब दूसरा लेकर, नहीं आएंगे हम इसे बोहत तकली हो रहा है आहने के बाद हमको भुलने में बहुत हो रहा है लेकिन मैंने बच्च को हल्या थे मुझाना ही जा रहा है बच्चा तो मतलब डिप्रेस्ट में जा रहा है दुसरा लेके आएंगे तो वह थोड़ा जाएगा इसके बाद हमने डिशेट किया और दुसरे बाले लेके आगे दुसरे वाले जो लेके दुखो और बीबड़ा बन गया दुसरी वीडियो बनाएंगे ये वीडियो तो बहुत ज्यादा बड़ा हो जाएगा दुसरे के बारे हम दुसरे वीडियो बना देंगे रखते हैं आब रखते हैं आब रखते हैं